हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? अभी गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और गर्मियों में हम सबको आइसक्रीम खाना सबसे ज़्यादा पसंद होता है। तो हमने आज सोचा चलो क्यों ना आपके साथ एक घर पे आइसक्रीम बनाने की रेसिपी शेयर करें। ये आइसक्रीम सिर्फ हम दो रेसिपी से बनाएँगे, बिल्कुल मार्केट जैसी बनेगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि घर में बनी आप कौन के साथ भी खा सकते हैं। तो वीडियो एंड तक देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Sunita Sharma पे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस पर हम अच्छी अच्छी कुकिंग वीडियोस डालते हैं, रोज़ न्यू न्यू रेसिपीज़ शेयर करते हैं। तो बस अगर हमें कस्टर्ड आइसक्रीम बनानी है तो सबसे पहले हम यहाँ लेंगे कस्टर्ड पाउडर। यहाँ हमने दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया है ताकि कस्टर्ड का फ्लेवर अच्छे से आए और एक अच्छी सी कस्टर्ड आइसक्रीम हमारी बन के तैयार हो। और साथ में हमने लिया है यहाँ पे चीनी। यहाँ पे हमने छः से सात टेबलस्पून चीनी लिया है। आप चीनी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे अपनी चीनी। और अब इस चीनी को हमें कैरमलाइज़ करना है। एक तरीके से हमें चीनी को पिघालना है। तो थोड़ी देर तक पहले हम इस चीनी को छेड़ेंगे नहीं और जैसे ही हमारी चीनी हल्की सी पिघलनी स्टार्ट होगी तो इसे हम अपना चमचा चला के इसे अच्छे से पिघाले पिघलाएंगे। हमें ज़्यादा इसे गोल्डन नहीं करना है, बस हमें अपनी चीनी पिघल जाए जब तक हमें इसे कैरमलाइज़ करना है। देखिए अब हमारी यहाँ चीनी पिघलनी शुरू हो गई है। तो बस इसे हम अपनी चीनी को अच्छे से घुमाते रहेंगे ताकि हमारी चीनी ज़्यादा क्रिस्टलाइज ना हो। तो हमें बस इसे कैरमल करना है, हल्के से पिघलाना है। देखो बिल्कुल लाइट येलो हुआ है। अब इसमें हम डालेंगे अपना दूध। तो यहाँ पे हमने दूध हल्का सा पहले गर्म किया हुआ लिया था, आप ठंडा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस दूध डालते ही हम एक बार गैस बंद कर देना है क्योंकि एकदम से दूध हमारा ऊपर उठ कर आएगा क्योंकि हमारी कढ़ाई गर्म है। तो जैसे बस थोड़ी देर बाद हम दोबारा चलाएंगे अपनी आंच और हम अपने दूध को अपनी चीनी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। शुरू में चीनी की गांठें बनेंगी, पर जैसे जैसे आप दूध गर्म होगा और सेम टेम्परेचर पे आएगा तो हमारी चीनी घुल जाएगी। और दूसरी तरफ हमने जो अपने दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया था उसमें हम हल्का सा गुनगुना दूध डाल के एक अच्छा सा स्लरी टाइप बना लेंगे। हमें अपने कस्टर्ड को अच्छे से इसमें घोल लेना है ताकि कोई इसमें हमारे दाने ना रहें, कोई गांठ ना रहे, कोई लम्स ना रहे। क्योंकि अगर लम्स रहे तो हमारा आइसक्रीम ख़राब हो सकता है। और ये देखिए अब हमारा दूध, चीनी हमारी अच्छे से घुल चुकी है इस टाइम पे। हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे अपने दूध को ताकि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए थोड़ा सा। तो बस हमें इसे एक उबाला देना है और फिर दो से तीन मिनट तक चलाना है। और जब हमारा दूध थोड़ा अच्छे से उबल जाए और थोड़ा सा गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे अपना कस्टर्ड पाउडर जिसका हमने घोल बना के तैयार किया था। तो बस इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और साथ-साथ हमें चलाते रहना है क्योंकि कस्टर्ड पाउडर डालते ही क्या होता है, दूध हमारा गाढ़ा होना शुरू कर देता है। तो अगर आप डालते ही नहीं हिलाएंगे तो इसकी गांठें बन जाएंगी। ये देखिए जैसे हमने भी यहाँ दो चम्मच डाला और फिर हमने हिलाया है। अगर ऐसा नहीं करोगे तो यहाँ पे हमारी आइसक्रीम ख़राब होने के चांसेस रहेंगे।
तो बस अब हमने अपना सारा इसमें कस्टर्ड पाउडर डाल दिया है और अब इस पॉइंट पे हमें अपना चमचा हिलाते रहना है और जब तक कस्टर्ड पाउडर डालते ही दूध थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना शुरू होगा, बस हम अपने करछी चलाते रहेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।
ये देखिए, और हम रोज़ वीडियोस डाल रहे हैं, आप वीडियोस देखते हैं पर उन्हें लाइक नहीं करते हैं, कमेंट नहीं करते हैं। प्लीज़ उन्हें लाइक कीजिए करें, कमेंट कीजिए, उन्हें शेयर कीजिए ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि हमें आपका सपोर्ट मिले। और ये देखिए, अब हमारे यहाँ पे ये गाढ़ा होने शुरू हो चुका है दूध। तो बस हमें इतना ही गाढ़ा रखना है, हमें ज़्यादा गाढ़ा दूध नहीं करना है। तो ये देखिए, अभी हम आपको कंसिस्टेंसी दिखाएंगे अपने दूध की। और पूरा टाइम हमें दूध हिलाते रहना और साइडों में जो दूध लगेगा वो भी हटाते रहना है। तो ये देखिए, देखिए अब दूध हमारा आपको गाढ़ा होता हुआ दिख रहा है, कंसिस्टेंसी चेंज हो चुकी है दूध की। तो बस इसी टाइम पे हम अपने दूध को आंच से उतारेंगे और हमें दूध को ठंडा करना है। तो ये देखिए, अब हम यहाँ पे हमने दूध को आंच से उतार लिया है। तो अब इस दूध को हम अच्छे से ठंडा करेंगे। जैसे ही हमारा दूध ठंडा हो जाएगा, इसको हम अपने एक मिक्सर जार में डालेंगे। ये देखिए, बस हम अपनी सारी अपने दूध को कस्टर्ड वाले को इसमें ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें अब हम डालेंगे अपनी घर की बनी हुई फ्रेश क्रीम। तो ये जो है हमारी फ्रेश क्रीम है, ये हमने दूध पे से जो हमारी क्रीम आती है वो क्रीम है ये। तो ये बिल्कुल घर में हमेशा अवेलेबल रहती है। तो हम ये वाली क्रीम इस्तेमाल करेंगे इसमें। बस हमें ये क्रीम इसके अंदर डाल देनी है हमारे दूध के साथ और इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है जब तक इसमें अच्छे से झाग बनना बन जाए। तो ये देखिए, इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक इसमें अच्छे से झाग ना बन जाए और अच्छे से एयर बबल्स ना दिखने लग जाए। तो ये हम इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और जब एक बार ये हमारा मिक्स हो जाएगा तब हम एक कंटेनर लेंगे और उसमें इसे ट्रांसफ़र करेंगे। ये देखिए, हम दिखा रहे हैं, देखिए आप इसमें छोटे छोटे दाने दिख रहे होंगे, मतलब इसमें अच्छे से हवा भर चुकी है, अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे हम एक कंटेनर में डालेंगे। हो सके तो आप यहाँ पे एयर टाइट कंटेनर का इस्तेमाल कीजिएगा। ये देखिए, अब यहाँ पे हमने एक लंच बॉक्स लिया है जो आप हमारे सबके घर में होता ही है। ये हम एयर टाइट कंटेनर ही इस्तेमाल कीजिएगा और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी टूटी फ्रूटी। ये देखिए, इससे क्या होगा, हमारी सारी आइसक्रीम में टूटी फ्रूटी आएगी। बस टूटी फ्रूटी डालने के बाद अब एक में हम अब इसमें क्लीन रैप लगाएंगे। उससे क्या होगा, इसके अंदर कोई भी एयर नहीं जाएगा, किसी तरीके का आइसिंग नहीं होगा, जिससे हमारी आइसक्रीम एकदम सॉफ्ट और क्रीमी बन के तैयार होगी। इसमें बर्फ़ नहीं जमेगी। और साथ में हम ऊपर से अपना एयर टाइट कंटेनर से इसे बंद करेंगे और ओवरनाइट फ्रीज़ करेंगे। ये देखिए, ओवरनाइट या आप छः घंटे तो कम से कम इसे फ्रीज़ कीजिएगा। और ये देखिए, अब हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हो चुकी है। बस हमने इसे ओवरनाइट रखा था, अब इसे हम निकालेंगे। और ये देखिए कितनी अच्छी हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हुई है।
ये देखिए, पूरे अच्छे से जम चुकी है। अब इस पर हम थोड़ी सी चेरी और डालेंगे। चेरी ऑप्शनल है, अगर आपको ना डालनी हो, आपको पसंद ना हो तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पर चेरी का बहुत अच्छा टेस्ट आता है आइसक्रीम में। और ये हमारी कस्टर्ड आइसक्रीम है तो बेस्ट कस्टर्ड आइसक्रीम बेस्ट लगती है चेरी तो ज़रूर डालिएगा। बस अब इसको हम स्कूप करके निकालेंगे। तो ये देखिए, हम आपको निकाल के दिखाते हैं कितने आराम से क्रीमी ये निकल के तैयार हो रही है। इसमें बिल्कुल भी हमारी बर्फ़ नहीं जमी है, बिल्कुल भी पानी नहीं है तो एकदम क्रीमी हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हुई है मार्केट स्टाइल। तो बस अब इसको हम स्कूप करके अच्छे से सर्व करेंगे। ये देखिए, बस ऐसे ही करके हम अपनी सारी आइसक्रीम को स्कूप कर लेंगे। आप ऐसी आइसक्रीम ज़रूर बनाइएगा, सबको खिलाइएगा, देखिएगा, पूछिएगा उन्हें कैसी लगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको और भी आइसक्रीम की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ देखनी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमें कमेंट में बताइएगा, हम आपके साथ और भी अच्छी अच्छी आइसक्रीम की रेसिपीज़ शेयर करेंगे। अभी गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो आइसक्रीम बहुत अच्छी बनती है और खाने में बहुत अच्छी लगती है और घर पे बनी हो तो क्या बात है, क्योंकि सब कुछ प्योर होता है, हेल्दी होती है। तो ये देखिए हमारी टूटी फ्रूटी वाली कस्टर्ड आइसक्रीम बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है। घर के इंग्रेडिएंट्स से सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स में कितनी क्रीमी और टेस्टी हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हुई है। तो आप भी बनाइएगा, हमें कमेंट में बताइएगा। और ज़रूर अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, हमारे कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.